हाई गाइस, कैसे हैं आप सब। दी हंड्रेड 2024 का सत्रहवां मुकाबला Southern Brave और Welsh Fire के बीच में खेला जाने वाला। दोनों टीमें बहुत अच्छा कर रही हैं, एक पहले स्थान पे एक दूसरे स्थान पे। तो कौन सी टीमें मुकाबला जीतेगी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोनों टीमों में एक से बढ़कर एक खिलाड़ी मौजूद है, तो ऐसे में Dream 11 में कौन कौन से प्लेयर लेने चाहिए ये भी हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। आगे बढ़ने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट है, अभी आप इस वीडियो को लाइक कर दो, बाद में भूल जाते हो, और हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो। Telegram पर फाइनल अपडेटेड टीम आएगी और इस मैच का बहुत सारा update, final team, toss, match session, दुनिया भर के प्रेडिक्शन कवर किए जाएंगे और द हंड्रेड वीमेंस भी यहाँ पे कवर किया जा रहा है। तो यूजर आईडी से भी आप सर्च कर सकते हो, लिंक भी आपको comment बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सोफिया गार्डन में ये मुकाबला खेला जाने वाला है, पाँच अगस्त को ग्यारह बजकर पाँच मिनट से शुरू होगा। सोफिया गार्डन पे तेरह मुकाबले हुए हैं और 140 का एवरेज स्कोर है, छः मैच डिफेंड और सात मैच चेस हुए हैं। यहाँ पर एक बार भी 170 प्लस नहीं बना है, पांच बार 150 टू 170 बन चुका है लेकिन 170 प्लस क्रॉस नहीं हुआ है। दो बार 130 टू 150 और छः बार 130 से नीचे का स्कोर बना है। मतलब साफ है कि यहाँ की जो विकेट है बैटर्स बॉलर्स दोनों को फेवर करती है और हार्ड विकेट होती है, टाइम के साथ साथ स्लो होती जाती है। तो ऐसे में स्पिनर्स भी अच्छा करते हैं, पेसर्स भी अच्छा करते हैं, अच्छा खासा बाउंस है तो बल्लेबाज जो है रन कर सकते हैं, थोड़ा समय बिताए तो, बट गेंदबाजों के लिए भी काफ़ी मदद है। पिछले कुछ मुकाबले देखे जाए तो यहाँ 113 डिफेंड हुआ, 10 रन से ओवल जीती, 11 विकेट पेसर्स, 6 विकेट स्पिनर्स। यहाँ 109 बना और चेस हो गया, 11 विकेट पेसर्स, एक विकेट स्पिनर्स। यहाँ एक सौ बावन बना, चार रन से डिफेंड हुआ, सात विकेट पेसर्स, तीन विकेट स्पिनर्स। यहाँ सिर्फ सतासी पे टीम ऑल आउट हो गई, ग्यारह विकेट पेसर्स ने लिए। तो पेसर्स स्पिनर्स की तुलना में ज़्यादा बेटर कर रहे हैं, साथ ही साथ बल्लेबाज स्ट्रगल कर रहे हैं। ये देखिए सिर्फ 150 के आसपास का एक ही स्कोर देखने को मिला है, बाकी सब में जो है हम देख रहे हैं कि यहाँ पर बल्लेबाज स्ट्रगल कर रहे हैं। तो 120-30 इस मैच में भी मैक्सिमम हमें देखने को मिल सकता है। पेस बनाम स्पिन देखा जाए तो तेरह मैच हुए हैं, निन्यानवे पेसर्स और अड़तीस विकेट स्पिनर्स ने लिए हैं। और हेड टू हेड छः मुकाबले इन दोनों टीमों के बीच हुए हैं और पांच मुकाबले Welsh Fire जीती है, सॉरी पांच मुकाबले Southern Brave जीती है, सिर्फ एक Welsh Fire की टीम हेड टू हेड में जीती है। पॉइंट्स टेबल पे इस वक्त दूसरे नंबर पे है Welsh Fire, चार में दो जीते हैं, दो हारे हैं। और Southern Brave ए पहले नंबर पे है, चार में तीन जीते हैं और एक हारे हुए हैं। Welsh Fire से शुरुआत करते हैं तो Welsh Fire की टीम बड़ी ज़बरदस्त नज़र आ रही है और बड़े बड़े प्लेयर्स इस टीम में मौजूद है। जॉनी ब्रिस्टो इस टीम के पास है, ग्लेन फिलिप्स है जो है, क्लार्क इस टीम के पास है, टॉम कैडमोरे जैसा बल्लेबाज इस टीम के पास मौजूद है। तो बल्लेबाजी में ज़बरदस्त टीम है। खुद कप्तान टॉम एबल अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं और नीचे डेविड विली भी बल्लेबाजी कर सकते हैं। और इस टीम की असली स्ट्रेंथ है इनकी गेंदबाजी। इनके पास Matt Henry, Haris Rauf, Crane, David Payne, David Willey जैसे गेंदबाज मौजूद है। तो गेंदबाजी इस टीम की असली स्ट्रेंथ है और गेंदबाजी अच्छी हो भी रही है। पिछले मैच में नजर डाली जाए तो एक सौ उनतीस बनाया था इन्होंने बोर्ड पे, जिसमें जॉनी ब्रिस्टो ने फिफ्टी जड़ी और टॉम एबल ने थर्टी प्लस का स्कोर किया था और टीम एक सौ उनतीस तक पहुंची थी, चार रन से जीते थे। और गेंदबाजी देखिए, डेविड विली दस गेंदों में सिर्फ ग्यारह रन। मैट हेनरी दस गेंदों में उन्नीस रन। डेविड पेन बीस गेंदों में अठारह रन दो विकेट। क्रेन दस बीस गेंदों में तीस रन एक विकेट। हरीश रॉफ दस गेंद बीस गेंदों में सिर्फ पंद्रह रन दो विकेट। ल्यूक वेल बीस गेंदों में उनतीस रन एक विकेट। सभी गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। Haris Rauf, David Willey, Matt Henry international stars इस टीम के पास मौजूद है और बाकी के जो गेंदबाज हैं वो भी बड़ी कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं। तो इस टीम की जो असली स्ट्रेंथ है वो है गेंदबाजी और बल्लेबाजी में जॉनी ब्रेस्टो, ग्लेन फिलिप्स वगैरह इनके पास मौजूद है। टॉम कैडमोरे भी बहुत ही खतरनाक खिलाड़ी है, तो दमखम तो बल्लेबाजी में भी है। पिछले पाँच मैचों में ये लोग तीन जीते हैं, दो हारे हैं और Southern Brave भी तीन जीती है, दो हारी है। टॉप फैंटेसी पिक में जॉनी बेयरस्टो पहली पसंद रहने वाले हैं। अभी हाल ही में पचपन रन बनाकर फॉर्म में वापसी किया था, उससे पहले फॉर्म में नहीं थे और एक Southern Brave के खिलाफ भी बहत्तर रन की पारी खेल चुके हैं, तो इनका बल्ला चल सकता है। टॉम कैडमोरे को फिलहाल हम स्किप करें, नीचे आ रहे हैं खेलने के लिए। जॉय क्लार्क को भी हम स्किप कर रहे हैं, ग्लेन फिलिप्स को भी हम स्किप कर रहे हैं, फॉर्म में नहीं है। टॉम एबल को हमने उठाया है, अभी थर्टी थ्री हाल ही में किया था, ठीक है, तो टॉम एबल यहाँ पे खेल सकते हैं, अच्छा कर सकते हैं, तो इनको उठा लिया। उसके अलावा जो है हम देख रहे हैं डेविड विली दो मैचों से विकेट नहीं ले रहे हैं, लेकिन यहाँ दो विकेट, यहाँ तीन विकेट, यहाँ दो विकेट और बल्लेबाजी से आपको अच्छा करके दे सकते हैं। आठ विकेट इस वेन्यू पर ये ले चुके हैं और जब भी Southern Brave के खिलाफ मैच होता है तो ये अच्छा करते हैं, बीस पच्चीस तीस रन करके देते हैं, तो इस मैच में इनके भी चलने के चांसेज है। मैट हेनरी ने अभी हाल ही में तीन विकेट लिया था, यहाँ दो विकेट, पिछले मैच में विकेटलेस गए थे, तो इनको भी हमने उठा लिया अपनी टीम में। जीएल वगैरह के लिए देख सकते हो। डेविड पेन दो विकेट यहाँ लिए, दो विकेट यहाँ, एक विकेट यहाँ, फॉर्म बहुत अच्छा है, ये भी कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं, तो ये भी इस मैच में अच्छा कर सकते हैं, ये भी एक बेहतरीन पिक हो सकते हैं। आप चाहो तो क्रेन को भी ले सकते हो, लगातार विकेट ये भी ले रहे हैं। और हरीश रॉफ तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं, तीन विकेट दो विकेट लगातार ले रहे हैं। Southern Brave के खिलाफ भी एक तीन विकेट की पारी खेल चुके हैं। Southern Brave की बात की जाए तो ये टीम और अच्छा कर रही है, पहले नंबर पे बनी हुई है और जेम्स विंस, एलेक्स हेल्स, मतलब बहुत ही एलेक्स डेविस बहुत ही कमाल के बल्लेबाजों से भरी हुई टीम है और दोनों बहुत अच्छे फॉर्म में मिडिल ऑर्डर में इनके पास है। कायरन पोलार्ड, पोलार्ड का पावर इस टीम के पास मौजूद है, लॉरी इवांस, टोपली, मतलब बल्लेबाजी में ज़बरदस्त टीम है। और सबसे अच्छी बात यह कि पोलार्ड और डेविस सॉरी पोलार्ड और जेम्स विंस कप्तान बहुत अच्छे फॉर्म में और गेंदबाजी तो है ही कमाल की। Jofra Archer, Tymal Mills, Jordan, Overton, गजब की गेंदबाजी इनके पास भी मौजूद है। और पिछले मैच में तो एक सौ उनहत्तर इन्होंने बोर्ड पे खड़ा किया था और बत्तीस रन से हराया था बर्मिंघम को, जिसमें नब्बे रन बनाया था जेम्स विंस ने, तीस रन बनाया था डेविस ने और अड़तीस रन बनाया था पोलार्ड ने। तो इनके सभी की प्लेयर्स की बल्लेबाज बहुत अच्छे फॉर्म में। गेंदबाजी में अकील हुसैन तीन विकेट, टाइमन मिल्स दो विकेट, जॉर्डन तीन विकेट, बहुत ही कमाल की गेंदबाजी हो रही है। जोफ्रा आर्चर ने भी एक विकेट लिया था, ओवर थोड़े महंगे साबित हुए थे ये दोनों, ओवरटोन और आर्चर, बाकी सबने कमाल की गेंदबाजी करी थी। तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों में ये टीम बड़ी ज़बरदस्त करी है। जेम्स विंस पहली पसंद रहने वाले हैं, नाइन्टी बनाया था, फॉर्म में वापसी किया था, लगातार जो है ये अच्छा कर रहे हैं, 20, 19, 56, 41 इस तरीके का स्कोर कर रहे हैं। और Welsh Fire के खिलाफ 18, 71, 53, 30 हर मैच में रन करते हैं, 61 का एवरेज है Welsh Fire के खिलाफ। इस मैच में चल सकते हैं, इस वेन्यू पर भी नंबर्स अच्छे हैं। तो जेम्स विंस को कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी देखा जा सकता है। एलेक्स डेविल्स बहुत ही कमाल की चॉइस हो सकते हैं, 30, 24, 28, 31 लगातार रन कर रहे हैं, पिछले मैच में भी अच्छे टच में दिखे थे। उसके अलावा कायरन पोलार्ड को हमने पिक किया, thirty plus, thirty plus, thirty plus लगातार करें, गेंदबाजी कराई जाए तो विकेट्स भी लेके दे सकते हैं, तो ये भी अच्छा कर सकते हैं। उसके अलावा क्रेज ओवरटोन अभी हाल ही में 3 विकेट लिए थे, हालांकि कई मैचों में विकेटलेस भी गए हैं, बट बहुत ही कमाल के खिलाड़ी हैं, बैटिंग भी अच्छी ये करते हैं। Welsh Fire के खिलाफ 2-2 विकेट लगातार 3 बार इन्होंने लिया है, तो इस मैच में भी अच्छा कर सकते हैं। जॉर्डन 2-2 विकेट 3-3 विकेट लगातार ले रहे हैं और 70 रन एक मैच में बनाया था Welsh Fire के खिलाफ। Welsh Fire बहुत पसंद है, विकेट्स भी लेते हैं, रन भी करते हैं, तो Welsh Fire के खिलाफ ये अच्छा करते हैं। अकील हुसैन पिछले मैच में 3 विकेट लेते हुए नजर आए थे, तो इनको चाहो तो ले सकते हो। उसके अलावा जोफ्रा आर्चर को हमने अपनी टीम में पिक किया है, 1 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट, 3 विकेट लगातार इन्होंने लिया है। और टाइमन मिल्स भी 2-2 विकेट, 2-2 विकेट, 2-2 विकेट निकाल रहे हैं और Welsh Fire के खिलाफ आखिरी मीट में 4 विकेट और यहाँ 2 विकेट लिया था, तो ये भी अच्छा कर सकते हैं। सेफ टीम देख लेते हैं, तो यहाँ पे Jonny Bairstow, Alex Davies, vice captain यहाँ पे जेम्स विंस है, Tom Abell, Kieron Pollard, Jordan captain, David Willey, Overton, David Payne, Tymal Mills और हरीश रॉफ यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। क्रिस ओवरटोन की जगह आप चाहो तो अकील हुसैन को भी ले सकते हो। रिस्की टीम में है Jonny Bairstow, James Vince, Kieron Pollard, Chris Jordan, David Willey, Overton, Matt Henry, David Payne, Tymal Mills, Archer और यहाँ पे हरीश रॉफ नज़र आ रहे हैं। बाकी जो भी फाइनल अपडेटेड टीम होगी टेलीग्राम पर मैं आपको दे दूंगा और उसके अलावा द हंड्रेड वीमेंस भी टेलीग्राम पर हम दे रहे हैं, टेलीग्राम पर हम कवर कर रहे हैं, तो फटाफट से हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। comment बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, असली प्रेडिक्शन हमारे टेलीग्राम पर ही आता है। विनर की बात की जाए तो यहाँ पर 48% Welsh Fire के, 52% Southern Brave के जीतने के चांसेस रहेंगे, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि Southern Brave की टीम ये मैच निकाल ले जाएगी। जी हाँ, according to me Southern Brave में be the winner of this game. बाकी आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीत सकती है, आप हमें comment करके जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।